चलो बच्चों तो स्टार्ट करते हैं क्लास ट्वेल्थ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर salt analysis, या इसका एक और नाम है, इसको हम बोलते हैं qualitative analysis in inorganic chemistry. अब इसमें हम बात ही कर रहे हैं, जब नाम में ही लिखा है salt analysis तो इसका मतलब क्या होता है, salt कैसे बनता है आप बताओ मुझे। salt की रिएक्शन, जब एसिड की रिएक्शन बेस से होती है तो salt बनता है, तो सिंपल सी रिएक्शन है, एसिड प्लस बेस का या तो कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन होगा या पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन होगा, तो क्या बनेगा, salt बनेगा। अब ये जो salt बनता है, इस salt में दो पार्ट होंगे, एक होगा कैटायन और एक होगा एनायन। कैटायन को हम बोलते हैं बेसिक रेडिकल और एनायन को Acidic Radicals, क्योंकि कैटायन वाला पार्ट बेस से आता है, एनायन वाला एसिड से आता है। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे मैं लिखूं, सपोज मैंने ऐसा लिखा HCl, ठीक है, प्लस बेस ले लिया मैंने NaOH, तो HCl NaOH आपस में रिएक्ट करेंगे तो salt क्या बनेगा, NaCl बनेगा। अब ये जो NaCl salt बना है, ये salt को ब्रेक करो जरा, क्या मिलेगा, एक Na plus मिलेगा और एक Cl minus. तो जो कैटायन वाला पार्ट है, कैटायन वाला, इसको बोलते हैं कैटायन वाले को बेसिक रेडिकल, बेसिक रेडिकल, और जो एनायन वाला पार्ट है इसको बोलते हैं क्या, Acidic Radicals. ऐसा क्यों बोला Acidic Radicals, बताओ जरा, ऐसा क्यों बोला? ऐसा इसलिए बोला कि जो Cl minus वाला पार्ट आ रहा है Acidic Radicals, वो कहां से आ रहा है, एसिड से आ रहा है। और बेसिक रेडिकल मतलब Na plus वाला पार्ट कहां से आ रहा है, बेस से आ रहा है, इसलिए हम इनको एसिडिक और बेसिक रेडिकल बोलते हैं। अब इन्हीं रेडिकल्स का, इन्हीं का हमें जो कैटायन और एनायन मिल रहे हैं आपको एसिडिक बेसिक, इन्हीं का हमें क्या करना होता है, एनालिसिस। इसी को हम बोलते हैं salt analysis. एनालिसिस किससे करना होता है, इनके salt से या मिक्सचर ऑफ salt से हम क्या करते हैं, ये डिटेक्ट करते हैं, हम कैटायन और एनायन को डिटेक्ट करते हैं। समझ गए बात को? जैसे एक एग्जांपल और ले रहा हूं, सपोज मेरे पास लिखा है H2SO4, ठीक है, H2SO4 की रिएक्शन मैंने करा दी ZnOH whole twice के साथ, तो क्या बना, ZnSO4 salt बनेगा प्लस वाटर बनेगा। salt से मतलब है, हमें सिर्फ वही लिख रहा हूं। तो ZnSO4 में क्या है, Zn2 plus है और SO4 क्या है, 2 माइनस है। तो देखो जरा कैटायन वाले पार्ट को क्या बोलोगे, बेसिक रेडिकल, और एनायन वाले पार्ट को क्या बोलोगे, Acidic Radicals, ठीक है।
तो ये मैंने आपको बेसिक समझा दिया कि बेसिक रेडिकल क्या होते हैं और एसिडिक रेडिकल क्या होते हैं। salt में जो कैटायनिक पार्ट होता है वो कहां से आता है और एनायनिक पार्ट होता है वो कहां से आता है, ठीक है। एनायनिक पार्ट, एसिडिक रेडिकल, अब हम यहां से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद फिर हम बेसिक रेडिकल पढ़ेंगे। तो पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एसिडिक रेडिकल, ठीक है। तो एसिडिक रेडिकल में बेसिकली हम क्या करते हैं, एसिडिक रेडिकल में हम वेट टेस्ट का यूज करते हैं। होता क्या है, जैसे अपने पास salt होता है या मिक्सचर ऑफ salt होता है, तो उसमें से हमें एनायनिक रेडिकल को डिटेक्ट करना होता है। तो हम इसमें दो टाइप के टेस्ट करते हैं, एक प्राइम वाला प्रीलिम्स टेस्ट जिसको बोलते हैं और एक confirmatory test, ठीक है। तो इनको जो एसिडिक रेडिकल हैं इनको अलग-अलग ग्रुप में भी डिवाइड किया गया है और पर्टिकुलर ग्रुप के group reagent भी होते हैं, जो आपको याद रखना पड़ेगा कि भाई साहब इस वाले ग्रुप में ये वाले रिएजेंट आते हैं, इस वाले ग्रुप में ये वाले आते हैं, इस वाले ग्रुप में ये वाले आते हैं, ठीक है। ये इसके रेडिकल हैं, ये इसके, ये इसके। तो वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, पहले आप ये नोट कर लो, फिर हम एसिडिक रेडिकल याद करने की आपको ट्रिक भी बता देता हूँ अच्छे से, बढ़िया से याद कर लेना क्योंकि डायरेक्ट भी क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार, है ना। तो फटाफट से नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब एसिडिक रेडिकल को याद करने की ग्रुप वाइज ट्रिक बताऊंगा, बहुत बेहतरीन, आपको अच्छे से याद कर लेना, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। एसिडिक रेडिकल को हम कैसे क्लासीफाई करते हैं? एसिडिक रेडिकल को हम तीन कैटेगरी में क्लासीफाई कर रहे हैं। एक हो गया आपका Group1, Group1, एक है आपका ग्रुप टू, ग्रुप टू और एक है आपका ग्रुप थ्री, ठीक है। तीन ग्रुप में क्लासीफाई कर रहे हैं। Group1 में क्या बोलते हैं हम? हम ऐसा बोलते हैं कि radicals, radicals which do not give. Group one में हम क्या बोलते हैं, ऐसा बोलते हैं कि radicals, radicals which give volatile product, volatile products with dilute acid, मतलब डाइल्यूट HCl या डाइल्यूट H2SO4 के प्रेजेंस में ये वेपर्स या गैस आपको देते हैं, ठीक है। और इस Group1 में कौन-कौन से रेडिकल हम रखते हैं, इसमें रखते हैं कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट, इसके साथ याद रखना, acetate CH3 COO negative, इसको एसीटेट बोलते हैं, ठीक है। NO2 minus nitrite, H2O3 two minus, thiosulphate, S two minus sulphide या हाइड्रोजन सल्फाइड या बाईसल्फाइड, और SO three two minus sulphite, और इसके साथ याद रखना हाइड्रोजन सल्फाइट। ये रेडिकल होते हैं। इसको कैसे याद रखोगे? इसको ऐसे याद रखना, C A N T, can't sing song, इस तरीके से याद रखना, ठीक है, कांट सिंग सॉन्ग। सी का मतलब क्या हो गया आपका? कार्बोनेट। इसके साथ क्या याद रखोगे? बाइकार्बोनेट। ए का मतलब क्या हो गया? एसीटेट, ठीक है। एन का मतलब क्या हो गया? Nitrite, I T E. T का मतलब थायोसल्फेट, सिंग मतलब एस टू माइनस या एच एस माइनस, सल्फाइड आ गया ये, या बाईसल्फाइड। सॉन्ग मतलब S O three two negative, song मतलब एस ओ वहां से उठाया ना, S O three two negative या H S O three negative, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद कर लोगे कौन से वोलेटाइल प्रोडक्ट देते हैं डाइल्यूट एसिड में, तो ये वाले एनायन या ये वाले Acidic Radicals देते हैं। ये हो गया ग्रुप वन, ठीक, बहुत आराम से। ग्रुप टू में चलते हैं। ग्रुप टू में कौन कौन से होते हैं, ध्यान से देखना। Cl minus, Br minus, I minus, chloride, bromide, iodide, ठीक है। NO three minus, nitrate, C two O four two minus, oxalate. ये कौन से वाले होते हैं? ग्रुप टू वाले। और ग्रुप टू में हम क्या बोलते हैं? हम ये बोलते हैं ग्रुप टू में कि radicals, radicals which give volatile, volatile products with concentrated acid, मतलब concentrated H two S O four वगैरह के साथ ये क्या देंगे? वोलेटाइल प्रोडक्ट मतलब वेपर या गैस देंगे आपको। इसको कैसे याद रखोगे? इसको ऐसे याद रखोगे कि Cl minus के लिए मैं लिख रहा हूं यहां पर C, Br minus के लिए B, ठीक है, I minus के लिए I। तो इसको याद रखना CBI ने यहां पर साइलेंट है, नाइट्रेट होता है ये NO3 three minus, तो वहां से एट उठा रहा हूं, ठीक है, eight. C two O four two negative होता है ऑक्सलेट, तो यहां से उठा रहा हूं ऑक्स, ठीक, और पकड़े यहां पर साइलेंट है। तो कौन कौन से यहां पर साइलेंट है आपके, वो मैं यहां बॉक्स में कर देता हूं, ठीक है, बाकी ये रेडिकल है। तो कैसे याद रखोगे? सीबीआई ने एट ऑक्स पकड़े, इस तरीके से याद कर लेना, ठीक है। सीबीआई ने एट ऑक्स पकड़े, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, एट मतलब नाइट्रेट और ऑक्स मतलब ऑक्सलेट, इस तरीके से, समझ गए बात को। तो सीबीआई ने एट ऑक्स पकड़े, ये कौन से वाले हो गए? ग्रुप टू वाले। ग्रुप थ्री में चलते हैं। ग्रुप थ्री में ऐसे रेडिकल होते हैं जो वोलेटाइल प्रोडक्ट नहीं देते। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं क्या, radicals Radicals which do not give, do not give volatile products, इनके लिए स्पेशल तरीके होते हैं, ये प्रेसिपिटेशन वाली कुछ रिएक्शन होती है, तो ये वोलेटाइल प्रोडक्ट्स नहीं देते हैं, गैसेस या वेपर्स नहीं निकालते हैं। तो ग्रुप थ्री में कौन कौन से होते हैं? SO four two negative, PO four three negative, BO three three negative और एफ नेगेटिव। इसको कैसे याद रखोगे? देखो एसओ फोर टू नेगेटिव में हम बोलते हैं सोनू, ठीक है, ने साइलेंट है। पीओ फोर थ्री नेगेटिव मतलब हो गया आपका पूनम, इस तरीके से याद करना, ठीक है। सोनू ने पूनम को, ये साइलेंट है। बीओ थ्री थ्री नेगेटिव हो गया बॉम्बे, ठीक, मैं साइलेंट है, और एफ नेगेटिव हो गया फंसाया। तो इस तरीके से आप याद कर लोगे, जल्दी याद हो जाएंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम में। कौन कौन से यहां साइलेंट है उसको मैं यहां पर बॉक्स बना देता हूं, ठीक है। तो कौन कौन से रेडिकल हो गए अपने? SO four two negative, PO four three negative, BO three three negative और एफ नेगेटिव। सोनू ने पूनम को बॉम्बे में फंसाया, इस तरीके से याद कर लेना आप। अब हम क्या करेंगे, ये Group1, ये ग्रुप टू और ये ग्रुप थ्री, ठीक है, इसको पहले आप नोट कर लो, फिर उसके बाद अपन बात करेंगे इन सब के प्रीलिम्स टेस्ट के बारे में। दो टाइप के टेस्ट बताए थे मैंने, एक प्रीलिम्स होता है और एक confirmatory test होता है। प्रीलिम्स टेस्ट में हम क्या करते हैं, कुछ पर्टिकुलर रिएजेंट जो मैंने यहां पर लिखे ना, Group1, ग्रुप टू, ग्रुप थ्री के, इन रिएजेंट को हम मिलाएंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, पर्टिकुलर कोई गैस निकलेगी, उसकी कुछ स्मेल वगैरह या फिर कुछ, अ, विजिबल कलर वगैरह दिखेगा तो उससे हम समझ लेंगे कि कौन सा है। उसके बाद हम उसका confirmatory test करेंगे, ठीक है। तो पहले आप ये नोट करो, फिर मैं ग्रुप वन का आपको प्रीलिम्स टेस्ट बताऊंगा किस तरीके से कौन-कौन सी गैसेस होती हैं और क्या उनका ऑब्जर्वेशन होता है, फर्स्ट ऑब्जर्वेशन, ठीक है। नोट करो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब अपन स्टार्ट करते हैं, ग्रुप वन के प्रीलिम्स टेस्ट देख लेते हैं कि फर्स्ट ऑब्जर्वेशन क्या होता है। जब हम डाइल्यूट HCl या H2SO4 को मिलाते हैं, जो अपने पास सॉल्यूशन है उसमें मिलाते हैं, तो कौन-कौन सी गैसेस निकलती हैं और उनका ऑब्जर्वेशन क्या होता है, उसी को हम फर्स्ट ऑब्जर्वेशन बोलते हैं, ठीक। तो जैसे मेरे पास ये फ्लास्क है और इसमें मेरे पास salt पड़ा हुआ है, उसका सॉल्यूशन पड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर मेरे पास salt का सॉल्यूशन पड़ा हुआ है। तो अब ये जो salt का सॉल्यूशन पड़ा हुआ है इसके साथ रिएक्शन होगी, ठीक है। ये क्या है, इसमें salt है अपने पास, ठीक है। इसके साथ रिएक्शन होगी किसकी, ग्रुप वन का रिएजेंट क्या था, डाइल्यूट HCl या H2SO4, ठीक है। तो इसमें डला हुआ है क्या, डाइल्यूट HCl या H2SO4। तो इसमें हम क्या मिला रहे हैं, डाइल्यूट HCl और H two S O four में से कुछ मिलाएँगे तो गैसेस निकलेंगी, ठीक है। तो यहां पर क्या है, डाइल्यूट एसिड है, HCl या H2SO4। तो डाइल्यूट एसिड को हमने मिलाया तो salt में प्रेजेंट जो एनायन है, क्योंकि यहां पर हम किसका डिटेक्शन कर रहे हैं, एसिडिक रेडिकल का, है ना, तो salt में प्रेजेंट जो एसिडिक रेडिकल है वो क्या करेगा, डाइल्यूट HCl या H2SO4 के साथ रिएक्शन करेगा। रिएक्शन करके वो गैस निकालेगा, उस गैस से ही हम बताएंगे कि इसमें कौन सा रेडिकल रहा होगा। जैसे यहां पर कुछ गैस निकलेगी, ठीक है, यहां कोई गैस निकली यहां से, तो यहां जो गैस निकली वो क्या-क्या हो सकती है उसको आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां जो गैस निकली वो क्या-क्या हो सकती है, यहां पर निकलने वाली गैस अगर तुम्हारी स्टार्टिंग से हम देखेंगे, ठीक है, कैसे देखना ध्यान से, यहां से निकलने वाली गैस अगर तुम्हारी कौन सी हुई, CO2, ठीक है, क्योंकि पहला रेडिकल याद किया था कांट सिंग सॉन्ग, याद रखना उसको, है ना, तो कांट सिंग सॉन्ग उसी वाले सीक्वेंस में हम चलेंगे, ठीक है, कांट सिंग सॉन्ग उसी सीक्वेंस में चलेंगे, ठीक है। तो सी का मतलब क्या हो गया, कार्बोनेट, तो कार्बोनेट कौन सी गैस निकालता है, CO2 gas निकालता है। अब इसके आपको पहले से ही कुछ कैरेक्टरिस्टिक पता होने चाहिए, जैसे CO2 क्या होता है, कलरलेस होता है, कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, और ब्रिस्क इफर्वेसेंस मतलब, मतलब क्या होता है, बुदबुदाहट, मतलब उसका क्या है, बुदबुदाहट है ना, ब्रिस्क इफर्वेसेंस, ठीक है, ये होता है, ठीक, ये ध्यान रखना। अब चलो कांट में अपना सी हो गया कार्बोनेट, ए मतलब एसीटेट, तो एसीटेट कौन सी गैस या कौन सी वेपर बनाएगी, एसिटिक एसिड की वेपर, C H three C O H, ठीक है, ये तो आपको दिखता नहीं ना, आप तो इससे पहचानोगे क्या है, ठीक है। तो C H three C O H क्या होता है, ये होता है colourless, colourless vinegar smell, vinegar smell होती है इसकी। तो अगर विनेगर स्मेल आ रही है तो हम बोल देंगे कि C H three C O H होगा, मतलब यहां पर एसीटेट वाला रेडिकल होगा, सिंपल सा है, ठीक है। अब चलो एन पर, एन का मतलब NO2 minus, ठीक है, नाइट्राइट। तो जो NO2 minus होता है वो NO2 gas release करता है और ये होती है ब्राउन गैस, तो ये आपको कलर दिख ही जाएगा, ठीक है, ब्राउन गैस निकलती है, ठीक, ब्राउन कलर होता है, ब्राउन फ्यूम्स भी बोलते हैं ना। अगला क्या था, सी हो गया, ए हो गया, एन हो गया, टी, थायोसल्फेट। तो थायोसल्फेट क्या करता है, ये बनाएगा SO2 plus S। अब इसके बारे में मैं ये लिख रहा हूं थायोसल्फेट के बारे में कि कलरलेस, कलरलेस पंजेंट स्मेल, ठीक है, जैसे पंजेंट स्मेल मतलब यहां पर जो स्मेल होती है वो लाइक बर्निंग सल्फर, सल्फर को जब जलाते हैं वैसा, ठीक है, लाइक बर्निंग सल्फर, ठीक है, ये बनता है। आगे चलो, C A N T can't, ये हो गया। सिंग मतलब क्या हो गया, एस टू माइनस, तो वो क्या बनाता है, एच टू एस, और एच टू एस होता है colourless, colourless rotten egg smell, rotten egg smell, सड़े हुए अंडे जैसी है ना। तो अगर ऐसा आ रहा है तो मतलब एच टू एस है, मींस रेडिकल कौन सा है, एच टू माइनस। एक और बचा है एसओ थ्री टू माइनस, ये एसओ टू गैस देता है। एसओ टू क्या होता है, colourless, colourless odourless gas, odourless gas, ठीक है। तो ये इसके फर्स्ट ऑब्जर्वेशन है। फर्स्ट ऑब्जर्वेशन से ही हम क्या करेंगे, आगे की हमारी स्टडी जो confirmatory test की स्टडी है वो आसान हो जाती है, ठीक। तो समझ गए बात को क्या था, मेरे पास salt था, फिर से एक बार समझा देता हूं आसान भाषा में। मेरे पास salt था, उसमें मैंने एसिड डाला, गैस निकली, ये अगर निकलती हैं तो उनके ये ये कैरेक्टरिस्टिक हैं, सिंपल सी बात, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। CO2 colourless odourless brisk effervescence, C S three C O H vinegar smell होती, कलरलेस होता है, ठीक है। इसकी जो वेपर है, ठीक है, कलरलेस वेपर्स लिख लो यहाँ पर, C S three C O H की कलरलेस वेपर्स, ठीक है, विनेगर स्मेल। और एनओ टू होता है ब्राउन गैस या ब्राउन फ्यूम्स निकलते हैं, एसओ टू प्लस एस बनता है थायोसल्फेट में, कलरलेस पंजेंट स्मेल होती है और बर्निंग सल्फर जैसी होती है। एसओ टू कलरलेस और ऑर्डरलेस, और यहां भी लिख लो पंजेंट स्मेल होती है, ठीक है, इसकी भी, ठीक है, smell like burning sulphur, pungent smell SO two की, ठीक है, लाइक बर्निंग सल्फर। तो ये इसके क्या हैं, ये इसके प्राइम टेस्ट है, मतलब प्रीलिम्स वाले टेस्ट जिसको हम फर्स्ट ऑब्जर्वेशन बोल रहे हैं। अब हमें करना क्या होता है, सबका confirmatory test भी कराना होता है। समझ रहे हो बात को, क्या होता है, पहले क्या होता है, प्राइम टेस्ट होते हैं और फिर इसके बाद confirmatory test होते हैं। तो अपन एक काम करते हैं, सबसे अच्छा तरीका बताते हैं अपन। Group1 में हमने क्या देखा, पहले तो हमने क्या किया, शुरू से कहानी बता रहा हूं। एसिडिक रेडिकल में हमने तीन ग्रुप में डिवाइड किया, Group1, group 2, group 3। अब हमने Group1 में चले, कहां चले गए, प्राइम वाले टेस्ट में चले गए, प्रीलिम्स में चले गए। अब इन्हीं के हम क्या करेंगे, confirmatory test करेंगे। ऐसे ही हम हर एक ग्रुप की स्टडी करेंगे, ठीक है। तो पहले नोट करो, फिर अपन confirmatory test भी इनके स्टार्ट करते हैं। लिख लो इसको पहले। चलो तो अब स्टार्ट करते हैं confirmatory test. प्रीलिम्स हमने कर लिए, confirmatory test for Group1 radical हम करेंगे। और जिस सीक्वेंस में आपने याद किया ना कांट सिंग सॉन्ग, उसी सीक्वेंस में हम confirmatory test भी लिखेंगे और उसी सीक्वेंस में हमने प्रीलिम्स वाले भी लिखे हैं ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं सी ओ थ्री टू माइनस वाला। सी ओ थ्री टू माइनस में क्या होता था, सबसे पहली बात बताओ आप क्या करते थे सबसे पहले स्टार्टिंग में, अगर कोई एनायन होता था तो उसमें आप मिलाते थे डाइल्यूट एसिड। तो जैसे मान लो आपने इसमें मिला दिया डाइल्यूट H two S O four, ठीक है, डाइल्यूट H two S O four, तो ये क्या करेगा, जो कार्बोनेट है वो CO2 gas release करेगा। पहले H2CO3 बनेगा जो कि इजीली ब्रेक हो जाता है, तो CO2 release करेगा, ठीक है। यही आपको ऑब्जर्वेशन आता था। क्या होता है CO2? Colourless, odourless, brisk effervescence, बुदबुदाहट आती है उसमें, है ना। अब हम करते क्या हैं, जो गैस रिलीज हुई उसको पास कराते हैं लाइम वाटर के साथ, और लाइम वाटर में ये जो CO2 gas है वो लाइम वाटर के साथ क्या कर देता है, मिल्की, मतलब CaCO3, ठीक है। ये क्या होता है, मिल्की, व्हाइट पीपीटी आप बोल सकते हो। और ये जो मिल्कीनेस है ये डिसअपियर हो जाती है on passing excess CO2 water. तो अगर मैं excess CO2 plus water pass करूंगा तो milkiness disappear due to the formation of bicarbonate CaHCO3 whole twice. और ये क्या होता है, ये होता है सॉल्युबल। बाइकार्बोनेट क्या होता है इसका, सॉल्युबल होता है। मतलब जो मिल्कीनेस आ रही थी वो डिसअपियर हो गई by passing excess CO2 water. तो बहुत सिंपल सा है, एक बार फिर रिवीजन करा रहा हूं, फटाफट से देखते जाओ। मेरे पास जो एनायन है उसको H2SO4 से पास किया, CO2 gas निकली, एक्स, आ, पहले COH whole twice डाला, लाइम वाटर डाला, तो लाइम वाटर ने क्या कर दिया, मिल्कीनेस आ गई। मिल्कीनेस किसकी वजह से आई, CaCO3 की वजह से आई। और अब एक्सेस CO2 water pass करने पर milkiness disappears due to the formation of calcium hydrogen carbonate या कैल्शियम बाइकार्बोनेट। ये इसका confirmatory test है, ठीक है। अब CH3COO negative पे चलते हैं। ये क्या है आपका एसीटेट आयन, ठीक है। ध्यान से देखना जरा क्या होता है। पहले आप क्या करते थे, जो आपके पास एनायन है उसकी रिएक्शन आप करवाओगे किसके साथ, डाइल्यूट एसिड के साथ कराओगे, तो ये क्या बना लेगा, CH3COOH बना लेगा, ठीक है। अब ये जो CH3COOH बना, देखो दो तरीके हैं। एक तो क्या हुआ, सबसे पहला आपने क्या करा, CH3CON negative में H2SO4 डाला, CH3COH बना। अब ये जो CH3COOH है, CH3COOH है, इसकी रिएक्शन आपने कराई किसके साथ, C2H5OH के साथ, ठीक है। और ये रिएक्शन ध्यान रखना एसिडिक मीडियम में होती है। और ए, ये एसिड है, ये अल्कोहल है, कैसे याद करोगे, एसिड से उठा लेना क्या, OH, एसिड से क्या ले लो, OH, और अल्कोहल से क्या ले लो, H, और बाकी जोड़ दो सीधा सीधा, तो क्या बन गया, CH3COO C2H5, इसका नाम क्या है, ethyl, ethyl acetate, ethyl acetate, और इसका फ्रूटी ऑर्डर होता है, ठीक है, फ्रूटी ऑर्डर, तो ये ध्यान रखना आप। तो एक तो ये होता है, एक और confirmatory test इसका होता है कि जो अपने पास एनायन है, सेकंड नंबर वाला बता रहा हूं, कौन सा, ये जो CH3CO negative है, इसको न्यूट्रल FeCl3 से पास कर दो, किससे, न्यूट्रल FeCl3 से। तो CH3CO negative जब neutral, neutral FeCl3, neutral FeCl3 से इसकी रिएक्शन होती है, तो ये क्या बनाता है, ये बनाता है Fe3OH whole twice deep red colour का, CH3COO whole six ऐसा बनता है ये। याद रखने का तरीका आसान है, यहां तीन है यहां दो है, थ्री इंटू टू कितना होता है जानते ही हो आप, सिक्स होता है। तो ये क्या होता है, डीप रेड कलर, इसका कलर क्या होता है, डीप रेड कलर होता है। और ये रेडिश ब्राउन में या ब्राउन रेड बोलो उसमें डिकम्पोज हो जाता है ऑन हीटिंग। तो जब इसको हम हीट करते हैं तो ये डिकम्पोज हो जाता है, थोड़ा पानी भी मिला देते हैं इसमें, हीट करते हैं तो ये क्या होता है, ये डिकम्पोज हो जाता है ब्राउन रेड कलर में। तो उस कंपाउंड को ऐसे लिखते हैं एफ ई। आप क्या करो, ये तीन और ये छह छुपा लो, तीन और छह छुपा लो, यही आंसर है। तो F E O H whole twice, आपको तरीके भी बताते जाऊंगा याद करने के, ठीक है। C H three C O O ऐसा ये बनता है। और ये कैसा होता है, ब्राउन रेड। कैसा होता है ये, ब्राउन रेड कलर का होता है ये, ठीक है। तो ध्यान से सुन लो, C H three C O negative neutral F E C L three से पहले ये बनाता है डीप रेड कलर का, which on decompose on heating, जो कि हीटिंग पर डिकम्पोज होकर क्या देता है, ब्राउन रेड कलर का ये कंपाउंड। इस कंपाउंड का नाम भी है, इस कंपाउंड को बोलते हैं iron, iron third dihydroxy acetate, dihydroxy acetate. तो इसका नाम भी ध्यान रखना आप। तो एसीटेट में आपको ये दो टेस्ट ध्यान रखने हैं, confirmatory test, सिंपल सी बात है, ठीक है। फटाफट से नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो आगे बढ़ते हैं, तीसरे रेडिकल पर चलते हैं, NO2 नेगेटिव। अपन सीक्वेंस में चल रहे हैं, पहले अपन ने किया सी वाला मतलब कार्बोनेट वाला, कांट सिंग सॉन्ग वाले तरीके से ना, सी कार्बोनेट हो गया, ठीक है, ए मतलब क्या हो गया, एसीटेट। अब चला अपन कहां पर चल रहे हैं, एन पर, मतलब NO2 नेगेटिव नाइट्राइट। तो नाइट्राइट के लिए क्या होता था, आ, इसमें जो गैस निकलती थी वो NO2 निकलती थी, ठीक है। उसकी भी एक बार रिएक्शन लिख देता हूं क्या होता है। NO2 नेगेटिव ये H2SO4 के साथ, H2SO4 के साथ ये देता है HNO2, और जो HNO2 है ऑन हीटिंग, यही लिख देता हूं ऑन हीटिंग, ये आपको देता है HNO3 प्लस NO, डिस्प्रोपोर्शनेशन होता है, ये नाइट्रोजन फैमिली में भी आपने पढ़ा था। और ये जो NO है ये ऑक्सीडाइज होकर आपको ब्राउन कलर की गैस देता है NO2, ठीक है, ब्राउन गैस। ये इसका फर्स्ट ऑब्जर्वेशन था, उसकी ओवरऑल रिएक्शन मैंने यहां लिख दी। अब इसका confirmatory test नंबर वन देखो जरा ध्यान से। पहले नंबर पर हम क्या करते हैं, जो NO2 नेगेटिव है उसको एसिटिक एसिड के साथ ट्रीट कराते हैं। किसके साथ? Acetic acid. तो NO2 नेगेटिव का ट्रीटमेंट होता है किसके साथ? Acetic acid. और ये जो एसिटिक एसिड है ये बना देता है HNO2, ठीक है। अब HNO2 की रिएक्शन कराते हैं हम Ki के साथ। किसके साथ? Ki के साथ। तो Ki के साथ रिएक्शन होती तो HNO2 Ki को ऑक्सीडाइज कर देता है I2 में और खुद रिड्यूस हो जाता है NO में, ठीक। तो I2 प्लस NO बनता है। मैं पूरी बैलेंस रिएक्शन नहीं लिख रहा हूं क्योंकि आपको एग्जाम में इसी टाइप से पूछते हैं कि इसमें ये डाला फिर उसके बाद ये डाला, ये कलर आया, इस टाइप से आप पढ़ोगे तो ज्यादा आसान रहेगा, ठीक है। बैलेंस वगैरह तो आप रेडॉक्स में सीखते ही हो, आराम से कर लेते हो, है ना। तो यहां रेडॉक्स रिएक्शन हो गई, I2 प्लस NO बना, और स्टार्च के साथ ये क्या देता है, ब्लू कॉम्प्लेक्स देता है। स्टार्च के साथ क्या देता है, ये ब्लू कॉम्प्लेक्स बनाता है, ब्लू कॉम्प्लेक्स बनाता है कौन, I2 स्टार्च के साथ। तो एक तो ये हो गया confirmatory test. सेकंड नंबर का जो टेस्ट होता है, सेकंड नंबर का जो टेस्ट है इसको बोलते हैं अपन ग्रिस लॉसवे टेस्ट, ठीक है। क्या होता है इसमें, ध्यान से देखना जरा। ग्रिस लॉसवे टेस्ट में इसमें जो हमारे पास कंपाउंड होता है वो होता है सल्फेनिलिक एसिड, ठीक। उसकी रिएक्शन होती है HNO2 के साथ, डायजोटाइजेशन होती है रिएक्शन, और उसके बाद उसकी रिएक्शन कराते हैं वन नेफ्थाइल अमीन के साथ। क्या रिएक्शन है, ध्यान से देखना पूरी। होता क्या है इसमें NO2 जो नेगेटिव है, वही कहानी है कि एसिटिक एसिड के साथ ये आपको क्या देता है, पहले ये तो आपको HNO2 दे देगा। अब ये जो HNO2 है वो डायजोटाइजेशन करता है, ठीक है। HNO2 के साथ यहां पर क्या बनेगा, साथ में CH3CO negative भी बनेगा, और ये जो CH3CO negative है ये कंबाइन होता है किसके साथ, सल्फेनिलिक एसिड के साथ। ध्यान से देखना जरा क्या होता है सल्फेनिलिक एसिड, SO3H, और यहां पर होता है NH2, ये है सल्फेनिलिक एसिड, लेकिन यहां क्या बनता है CH3CO negative के साथ ये बनाता है NH3 plus और CH3CO negative, जिसको मैं ऐसा लिख रहा हूं O negative O C C H three, ठीक है। इस तरीके से लिख सकते हैं अपन CH3CO negative को। अब इसकी रिएक्शन होती है किसके साथ, HNO2 के साथ, डायजोटाइजेशन होता है। क्या होता है डायजोटाइजेशन, क्या होगा, यहां एन डबल बॉन्ड एन बनता है डायजोटाइजेशन में, तो ये बनाता है ऐसा SO3H N double bond N, ठीक, और ये बनाएगा O O C C H three, ऐसे लिख देता हूं मैं, ठीक। अब इसकी रिएक्शन होती है किसके साथ, वन नेफ्थाइल अमीन के साथ। किसकी, इसकी, ध्यान से देखना जरा। तो इसकी रिएक्शन अगर मैं कराऊं किसके साथ, वन नेफ्थाइल अमीन, तो यहां लिख देता हूं मैं वन नेफ्थाइल अमीन कैसा दिखेगा, इस तरीके से दिखता है वन नेफ्थाइल अमीन। तो यहां क्या होता है, कपलिंग रिएक्शन होती है, रेड कलर का एजोडाई बनता है यहां पर। क्या करो आप, यहां से इधर से H और यहां से C S three C O H निकाल दो अलग, तो ये एन डबल बॉन्ड एन यहां चिपकेगा। तो ध्यान से देखना जरा कैसे जोड़ रहा हूं मैं, मैं इस तरीके से लिख देता हूं इसको। ये आपका नीचे हो गया, यहां क्या है NH2, और इसके साथ क्या जुड़ गया ऊपर एन डबल एन, सही है। और इसके साथ ये पूरी की पूरी रिंग जुड़ी है, तो इसके साथ मैं यहां पूरी रिंग जोड़ देता हूं ये इस तरीके से SO3H, सही है, इसके पैरा पर जोड़ दिया मैंने, और ये होता है रेड एजोडाई। तो ये टेस्ट होता है, इसको बोलते हैं अपन ग्रिस लॉसवे टेस्ट, ठीक है। अब इस टेस्ट की एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर सॉल्यूशन डाइल्यूट है तभी ये वैलिड है। फॉर डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से लिखना, फॉर डाइल्यूट सॉल्यूशन है ये। अगर आपका जो ये सॉल्यूशन लिया हमने salt का, डाइल्यूट सॉल्यूशन है तभी पूरा टेस्ट होगा। अगर सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड हुआ तो डायजोटाइजेशन तक ही रिएक्शन रुक जाती है, डाइल्यूट सॉल्यूशन में उसके आगे बढ़ती है बात। अगर कॉन्सेंट्रेटेड कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन हुआ तो सिर्फ डायजोटाइजेशन, मतलब यहां तक रिएक्शन रुकेगी, आगे की रिएक्शन नहीं होगी। समझ गए बात को? इसका नाम लिख लो वन नेफ्थाइल अमीन, ठीक है, यहां लिख देता हूं वन नेफ्थाइल अमीन। समझ गए बात को? ठीक है, तो ये टेस्ट था NO2 negative का। नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, H2O3 2 negative के confirmatory test पे चलते हैं। इसकी पहले बेसिक रिएक्शन देख लो, जो फर्स्ट ऑब्जर्वेशन की थी वो क्या होती है। H2O3 2 negative जो होता है उसमें हम मिलाते हैं डाइल्यूट एसिड, ठीक है। तो dilute H2SO4 मान लेते हैं अपन, डाइल्यूट एसिड इसमें मिला रहे हैं। तो डाइल्यूट एसिड जब मिलाते हैं तो इसमें बनता है सल्फर की टर्बिडिटी आती है येलो कलर की, plus SO2 gas release होती है। ये इसका ऑब्जर्वेशन में अपन ने लिखा ही था। अब confirmatory test में हम लिख रहे हैं यहां पर पहला जो टेस्ट है नंबर वन वाला टेस्ट, उसमें क्या होता है, जो अपने पास Pb plus two है, Pb plus two, उसकी रिएक्शन कराते हैं हम H2O3 2 negative के साथ। किसकी रिएक्शन? लेड के किसी salt की Pb2 plus वाले, ठीक है। तो क्या बनता है इसमें, बनता है PbS2O3, ठीक है। और ये व्हाइट कलर का होता है, ये व्हाइट पीपीटी होता है। होता क्या है एक्चुअल में, स्टार्टिंग में तो कुछ नहीं होता, लेकिन जब अपन एक्सेस मिलाते हैं सॉल्यूशन का तो व्हाइट पीपीटी आ जाता है इसमें, ऐसा होता है। और जब एक्सेस के साथ रिएक्शन होती है PbS2O3 का व्हाइट पीपीटी आ जाता है, तो ये क्या करता है, जब इसको बॉइलिंग वाटर के साथ ट्रीट करते हैं, बॉइलिंग वाटर के साथ या वाटर के साथ इसको हीट कर दो, तो क्या होता है, ये ये बना लेता है PbS का ब्लैक पीपीटी, ठीक है। ये व्हाइट होता है, ये क्या होता है, ब्लैक पीपीटी होता है। ये कहानी इसकी, ठीक है। एक और टेस्ट होता है इसका सेकंड नंबर पे, Fe plus three ion के साथ कराते हैं अपन। किसके साथ? Fe plus three के साथ। तो H2O3 2 negative की रिएक्शन जब Fe plus three के साथ कराते हैं तो इसमें एक कॉम्प्लेक्स बनता है जो कि ऑन स्टैंडिंग डिसोसिएट या डिकम्पोज हो जाता है। तो जो कॉम्प्लेक्स बनता है वो क्या होता है, Fe S two O three whole twice negative, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स बनता है वायलेट कलर का। तो वायलेट कलर का ये कॉम्प्लेक्स बना और ये इजीली ब्रेक हो जाता है, और ऑन ब्रेकिंग ये क्या करता है, Fe plus two में चला जाता है और S four O six two negative बन जाता है। ये होता है इसमें, ठीक है। तो ये इसका confirmatory test है, नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला टेस्ट है अपना S2 minus का, ठीक है, सल्फाइड आयन का। एक्चुअल में क्या होता है कि जो S2 minus ion होता है, जब इसको डाइल्यूट एसिड के साथ ट्रीट करते हैं, ठीक है, डाइल्यूट एसिड के साथ ट्रीट करते हैं तो ये H2S gas निकलती थी, याद करो, rotten egg smell colourless gas है ना। अब ये जो H2S gas निकली, अब इसका confirmatory test कैसे होता है, एक्चुअल में क्या होता है, लेड एसीटेट का सॉल्यूशन होता है, उसमें हम एक फिल्टर पेपर को डुबो देते हैं और फिल्टर पेपर को जहां पर गैस निकल रही थी वहां ले जाते हैं, तो फिल्टर पेपर ब्लैक हो जाता है due to the formation of PbS। तो वो रिएक्शन क्या होती है, तो एक्चुअल में इसके दो confirmatory test होते हैं। नंबर वन में लिख रहा हूं कि जो H2S यहां बनी, इसकी रिएक्शन होती है लेड एसीटेट के साथ। किसके साथ? लेड एसीटेट। तो C H three C O O whole twice PB, ठीक है, और प्लस जो यहां पर H two S, S gas निकली तो H two S gas के साथ इसकी रिएक्शन होती तो ये बनाता है PbS का ब्लैक पीपीटी। क्या बनाता है ये? PbS का क्या पीपीटी? ब्लैक पीपीटी बनता है, ब्लैक पीपीटी बनता है। तो एक तो ये confirmatory test हो गया कि लेड एसीटेट के सॉल्यूशन में फिल्टर पेपर को डुबोया और जहां गैस निकल रही थी टेस्ट ट्यूब से वहां उसके पास ले गए तो वो काला कर देगा, उसको ब्लैक कर देगा। सेकंड एक टेस्ट और होता है कि जो सल्फाइड आयन है उसका सोडियम का कंपाउंड ले रहे हैं अपन, इसको सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड टेस्ट बोलते हैं, ठीक है, लिख देता हूं यहां सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड टेस्ट। इसमें क्या होता है, सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड के साथ रिएक्शन होती है किसकी, Na2S की, ठीक है, सल्फाइड आयन का सोडियम salt ले लिया, इसकी रिएक्शन हो रही है Na2 Fe CN5 और NO, इसके साथ हो रही है। तो क्या बनता है इसमें, पर्पल या वायलेट कलर आता है, ठीक, ये इसका नाम है सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड, ध्यान रखना है ना, सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड इस कॉम्प्लेक्स को बोलते हैं ना। तो जब मैं इसके साथ इसकी रिएक्शन कराऊं तो रिएक्शन याद रखना बहुत आसान है, मैथमेटिकली ऐड कर दो। कैसे, Na को Na के साथ और S को यहां ले जाओ NO के पास, ठीक है, तो Na4 हो गया, Fe हो गया, CN5 हो गए और NO के साथ नोज, ठीक है, ऐसा। और इसका जो कलर होता है वो क्या होता है, पर्पल और वायलेट कलर बोलते हैं अपन, है ना। तो ये कॉम्प्लेक्स बनता है इसमें। तो ये टेस्ट हो गया किसका, एस टू माइनस के confirmatory test. नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और आखिरी confirmatory test है Group1 का, ठीक है, SO3 two negative. क्या होता है, स्टार्टिंग में क्या करते थे, SO3 two negative में हम डाइल्यूट एसिड मिलाते थे, ठीक है, डाइल्यूट एसिड के प्रेजेंस में ये कौन सी गैस देता था, SO2 gas देता था, ठीक है, pungent odour, burning sulphur like smell ऐसा होता था, ठीक है, कलरलेस होती है ये तो पता ही है आपको। अब ये जो SO2 gas है ये लाइम वाटर को मिल्की कर देती है, ठीक है। SO2 gas की रिएक्शन क्या है, SO2 turns lime water milky, CaOH whole twice क्या बनाता है, CaSO3 milky, और ये मिल्कीनेस डिसअपियर हो जाती है when excess SO2, SO2 और वाटर पास करते हो, एक्सेस SO2 और वाटर पास करते हो तो milkiness disappear due to the formation of CaHSO3 whole twice, ठीक। ये क्या होता है, सॉल्युबल होता है इन वाटर। अच्छा ये रिएक्शन थोड़ी देखी देखी सी नहीं लग रही, अभी कार्बोनेट में भी तो हमने लिखा था यही। तो कार्बोनेट वाला जो आयन होता है और SO3 two minus sulphide ion जो होता है, सिमिलर रिएक्शन है। वहां क्या था, CO2 बनती थी, यहां CO2 लिया था, यहां CaCO3 बनता था, यहां CaHCO3 whole twice, यहां भी सेम यही है। तो ये तो हो गई दोनों की कॉमन बात कि CO2 और SO2 दोनों लाइम वाटर को मिल्की करती हैं, ध्यान रखना आप। अब इन दोनों को डिस्टिंग्विश कैसे करोगे, CO2 को SO2 से डिस्टिंग्विश कैसे करोगे, तो उसके लिए हम SO2 के अलग confirmatory test कराते हैं जो SO2 देता है और CO2 नहीं देता है, ठीक है। तो confirmatory test नंबर वन अपन देख रहे हैं यहां पर।
ठीक है, मैं एक काम करता हूं, वन और टू दोनों को एक साथ ही लिख देता हूं। क्या confirmatory test है इसका? जो अपने पास SO2 गैस निकली, ये क्या करता है, अपन फिल्टर पेपर को पोटेशियम डाइक्रोमेट और पोटेशियम परमैंगनेट, दो अलग-अलग सॉल्यूशन होते हैं, उसमें डालते हैं और जहां गैस निकलती है उसके पास ले जाते हैं। तो K two C R two O seven होता है ऑरेंज कलर का, तो उसको कर देता है SO2 गैस से जब पास करते हैं ना तो वो हो जाता है ग्रीन कलर का। और K M N O four purple होता है, तो जब जिस सॉल्यूशन का हमने, अ, फिल्टर पेपर जिस सॉल्यूशन में डाला था K M N O four के, वो पर्पल कलर का था, तो वो कलरलेस या लाइट पिंक हो जाता है, ऐसा होता है। तो रिएक्शन क्या होती है, इधर रिएक्शन होती है K two C R two O seven in acidic medium इसकी, तो ये देता है C R two S O four whole thrice, और C R two S O four whole thrice जो है वो ग्रीन कलर का होता है। किस कलर का होता है? ग्रीन कलर का। ये सी ओ टू रिएक्शन नहीं देता, ये कौन देता है? SO2। और SO2 के अलावा एक दो और होते हैं जो ये रिएक्शन देते हैं, एक तो H2S भी ये रिएक्शन देता है और NO2 भी ये रिएक्शन देता है, ध्यान रखना है ना। इसके अलावा ये दो और होती हैं गैसेस। अगर मैं फिल्टर पेपर को KMnO4 के सॉल्यूशन में डालूं, ठीक है, एसिडिफाइड KMnO4 के सॉल्यूशन में डालूं और इस गैस के पास ले जाऊं, तो इसका जो कलर था, देखो इसका कलर तो ऑरेंज था, ठीक है, ये कलर जरूर ध्यान रखना, इसका ऑरेंज था तो ऑरेंज से ग्रीन हो गया, और इसका होता है पर्पल, तो पर्पल से लाइट पिंक या कलरलेस हो जाता है due to the formation of MnSO4, ठीक है, due to the formation of MnSO4, Mn2 plus ion जो होता है वो लाइट पिंक या कलरलेस अपन बोलते हैं, कलरलेस और लाइट पिंक भी लिखा रहता है कई जगह। समझ गया बात को? तो ये कहानी है इसकी, दोनों में डिस्टिंग्विश समझ में आना चाहिए। CO2 और SO2 में ये वाली रिएक्शन सेम थी, तो फिर भाई अब अगर ये रिएक्शन सेम थी तो आप फंस गए ना कि सर CO3 2 माइनस होगा कि SO3 2 माइनस होगा, तो उसके फिर और टेस्ट कराने पड़ेंगे, तो और टेस्ट ये रहे, ये CO2 नहीं देता SO2 देता है, तो इससे CO2 SO2 डिस्टिंग्विश हो गई, ठीक है। तो ये कहानी हो गई Group1 की, इसको नोट करो, फिर हम ग्रुप टू पे चलेंगे।